Chapter 1, Electric Charges और Fields. Electric Charges और Fields के क्वेश्चन आंसर्स देख रहे हैं। What is the force between two small charges spheres having charges? Charge दिया हुआ है two into ten to the power minus seven coulomb और three into ten to the power minus seven coulomb, और ये 30 सेंटीमीटर एक दूसरे से दूरी पे है एयर में। तो रिपल्सिव फोर्स होगा क्योंकि दोनों जो स्फीयर्स हैं उनके चार्ज दोनों पॉजिटिव दिए हुए हैं इसमें, और मैग्नीट्यूड इसका ये आएगा। कैसे, ये कैसे निकल के आया देखते हैं। Q1 जो चार्ज है पहले स्फीयर का हम Q1 लेते हैं जो कि ये, ये वाली संख्या है। Q2 हम ये लेंगे जो दूसरी संख्या है। जो उनके बीच में डिस्टेंस है 30 सेंटीमीटर, तो इसको आप मीटर में तब्दील कर दीजिए, डिवाइड बाय कर, कर दीजिए इसको 100 से, तो 0.3 मीटर आएगा। अब इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फोर्स होता है वो फोर्स होता है 1 by epsilon naught, 4 pi epsilon naught Q one Q two by R square. इसमें एप्सिलॉन नॉट जो है वो परमिटिविटी है फ्री स्पेस की, और ये 1 by 4 pi epsilon naught की संख्या होती है। इसको अगर हम कंप्यूट करें तो nine into ten to the power nine होती है। तो हमारे पास सारी चीज़ें हैं, क्यू वन क्यू टू है, आर है यानी कि ये है, और 1 by four pi epsilon naught हम nine into ten to the power nine लेंगे। इसको यहाँ रखिए और आप ये सॉल्व करेंगे six into ten to the power minus three, ये इसका फोर्स है। और क्योंकि दोनों ही चार्ज जो है आपके सेम नेचर के, दोनों पॉजिटिव दिख रहे हैं आपको, इसका मतलब रिपल्सिव फोर्स है इनके बीच में। इलेक्ट्रिक फोर्स एक छोटा स्फीयर है जिसका चार्ज 0.4 माइक्रोकूलम है। एक और दूसरा स्फीयर है जिसका चार्ज माइनस ज़ीरो पॉइंट एट माइक्रोकूलम है। उन दोनों के बीच में जो फोर्स है वो 0.2 न्यूटन दिया हुआ है। आपको डिस्टेंस निकालना है इन दोनों के बीच में, और क्या फोर्स होगा दूसरे स्फीयर पे पहले के कारण। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास फोर्स दिया हुआ है, पहले वाले का चार्ज दिया हुआ है, इसको हम माइक्रो को 10 की पावर माइनस सिक्स, माइक्रो का मतलब होता है 10 की पावर माइनस सिक्स, तो ये 10 की पावर माइनस सिक्स कूलम लिख लेंगे। जो सेकंड स्फीयर है क्यू टू, पॉइंट एट माइनस में दिया हुआ है, तो point eight into ten to power minus six कर लेंगे। अब इलेक्ट्रिक फोर्स का formula ये होता है F equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. इसमें एप्सिलॉन नॉट जो है परमिटिविटी है फ्री स्पेस की, one by four pi epsilon naught की वैल्यू होती है nine into ten to the power nine. अब हमको आर स्क्वायर निकालना है, तो आर स्क्वायर को एक, एक तरफ करिए, बाकी सबको दूसरी तरफ कर लीजिए। हमको सारी वैल्यू पता है, ये हमने बताया, ये दोनों पता है, फोर्स भी पता है 0.2 न्यूटन, ये इससे हमारा डिस्टेंस निकल आएगा। तो डिस्टेंस आ गया। अब ये है कि अब देखिए इसमें दो चीजें लगेंगी, एक तो आपका ये और ये दोनों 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 के दोनों अपोजिट चार्जेस हैं, इसका मतलब ये दोनों को दोनों आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करने वाले हैं। दूसरा यह है कि न्यूटन लॉ से जो फोर्स लगता है वन टू पे, वो फोर्स होगा एफ टू वन माइनस में इक्वल अपोजिट लगेगा। इसका मतलब ये जो फोर्स लगेगा इसका मैग्नीट्यूड जाने तो पॉइंट टू न्यूटन जो दिया है वही रहेगा, मतलब पह, दूसरे का पहले पे और पहले का दूसरे पे दोनों सेम ही रहेगा। चेक दैट द रेशियो, एक रेशियो दिया हुआ है, ये डायमेंशनलेस है। अगर आपको टेबल देखना है फिजिकल कांस्टेंट्स का और इसका रेशियो भी निकालना है, और ये रेशियो आपको क्या बताता है ये भी बताना है। इसमें क्या करेंगे, ये जो आपका रेशियो है इसमें ये जो जी है वो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, इसकी यूनिट है newton metre square KG per KG square. अब मास एम ई और एम पी क्या है, ये मास है, तो इनकी यूनिट क्या है केजी। ई Electric Charges है, इसकी यूनिट है कूलम। के है one by four pi epsilon naught, इसकी यूनिट हम जानते हैं newton metre square per coulomb square. तो अगर हम K E square G M E M P जो जो मैंने बताया उनको यहाँ रख दें, के की ये है क्योंकि कूलम ये ई है तो इसको हम सी की घात दो, फिर जी हो गया, फिर आपका के जी के जी हो गया। तो अगर इसको अगर हम सॉल्व करें तो आप देखेंगे ये सी, सी की पावर प्लस टू है, तो ये तो चला गया सी, ये एम स्क्वायर एम स्क्वायर यहाँ से चला गया, एन एन चला गया, और क्योंकि के जी की पावर माइनस टू है, के जी प्लस ये वन है, ये वन है, यानी के जी स्क्वायर हो जाएगा, मतलब के जी की पावर टू प्लस टू और प्लस टू के साथ माइनस टू चला जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, ये, ये प्लस है, इसे प्लस और माइनस टू दोनों जीरो हो जाएंगे। तो ये एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, टी की पावर जीरो, इसका मतलब ये रेशियो आपका डायमेंशन, डायमेंशनलेस है। अगली चीज जो पूछी गई है, देखिए इसमें एक एक चीज आपको पता होनी चाहिए, इसको रट लीजिएगा बिल्कुल, क्योंकि कई सवाल में दिया रहता है, कई सवाल में नहीं दिया रहता है। तो ई आपको दिया हुआ है वन पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस नाइनटीन, ये चार्ज होता है। ग्रेविटेशन कांस्टेंट आपको पता होना चाहिए six point six seven into ten to the power minus eleven. Mass electron का, मास प्रोटॉन का, ये भी आपको पता होना चाहिए, नहीं तो आप टेबल से देख सकते हैं, लेकिन मेरी आपसे ये गुजारिश रहेगी कि इसको आप याद कर लें। अब ये जो आपके पास एक्सप्रेशन दिया है इसमें सारी वैल्यू रख लें, इसको सॉल्व करने की कोशिश करें। करीबन two point three into ten to the power thirty nine ये करीबन आएगी। ये रेशियो है इलेक्ट्रिक फोर्स का ग्रेविटेशनल फोर्स से, एक प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन का, और अगर उनके बीच में डिस्टेंस कांस्टेंट रखा जाए तो ये रेशियो है।
आपको मीनिंग बताना है स्टेटमेंट, और स्टेटमेंट क्या है? Electric charge of a body is quantized. Electric charge of a body is quantized, इसकी मीनिंग बताना है आपको। और एक और चीज है, why, why can one ignore quantization of electric charge when dealing with macroscopic that is large scale charges. अगर बड़ा, बड़े बड़े चार्जेस आप लें, मतलब मैक्रोस्कोपिक, एक माइक्रोस्कोपिक होता है जिसको माइक्रोस्कोप से देखा जा सकता है, बहुत छोटे होते हैं, और बड़े जो हैं इसमें हम क्वांटाइजेशन इलेक्ट्रिक चार्ज का हम क्यों इग्नोर कर सकते हैं? तो देखिए पहली चीज का ये है कि जो इलेक्ट्रिक चार्ज है किसी बॉडी का वो क्वांटाइज होता है। इसका मतलब ये होता है कि वो हमेशा इंटीग्रल होगा, मतलब क्यू होगा एन इंटू ई, एन इसमें इंटीग्रल इंटीजर होंगे 1 2 3 इस तरीके से, या एन तक जा रहा है ये। अब ये है कि केवल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो ट्रांसफर हो सकते हैं एक बॉडी से दूसरे बॉडी में, वो हम Q equal to N E से बता रहे हैं, चार्ज एन मतलब 1 से लेकर एन तक। अब चार्ज जो है ये ऐसा नहीं है कि 0.3 ट्रांसफर हो जाएगा या 1.6 ट्रांसफर हो जाएगा, इस तरीके से ट्रांसफर नहीं होता, ये हमेशा 1 से लेकर एन तक ट्रांसफर होता है, यानी कि 1 इंटीग्रल वैल्यू में या 5 इलेक्ट्रॉन जाएँगे या 6 इलेक्ट्रॉन आएँगे, इस तरीके से होगा। तो हमेशा जो बॉडी पे चार्ज होगा वो हमेशा इंटीग्रल मल्टीपल पे होगा इलेक्ट्रॉन चार्ज, आधा इलेक्ट्रॉन और पौना इलेक्ट्रॉन कुछ नहीं होता है। इसी तरीके से दूसरे का अगर हम जवाब देने की कोशिश करें तो मैक्रोस्कोपी या बड़े लेवल पे जो चार्जेस है, तो चार्जेस जो यूज हो रहे हैं वो बड़े ह्यूज हैं, क्योंकि जो, अ, मैग्नीट्यूड अगर आप इलेक्ट्रिक चार्ज लें तो इन मैक्रोस्कोपिक और लार्ज स्केल चार्जेस, तो चार्जेस यूज आर ह्यूज, है ना, जो इलेक्ट्रिक चार्ज है उसके कंपेयर में बहुत बड़े हैं। तो क्वांटाइजेशन जो इलेक्ट्रिक चार्ज का है यहाँ पर मैक्रोस्कोपिक लेवल पे इसका कोई, कोई मतलब नहीं होगा, इसीलिए इसको इग्नोर कर दिया जाता है और, अ, इसको हम इलेक्ट्रिक चार्ज को कॉन्टिन्यूस मानते हैं उस जगह पे। एक ग्लास रॉड को जब रब किया जाता है, रगड़ा जाता है सिल्क क्लॉथ से, तो दोनों में चार्ज आ जाता है। चार्ज आ जाता है क्योंकि ग्लास रॉड्स पे जब सिल्क, सिल्क से, अगर ये ग्लास रॉड है और ये आपका स-, कपड़ा है इस तरीके से, जो इसको रगड़ेंगे तो इसके कुछ इलेक्ट्रॉन इसमें चले जाएँगे, तो ये आपका इलेक्ट्रॉन चला गया तो ये पॉजिटिव चार्ज हो गया, और इलेक्ट्रॉन इस पे आ गया तो ये नेगेटिव चार्ज हो गया। आपको एक्सप्लेन करना है कि ये ऑब्जर्वेशन कितना कंसिस्टेंट है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज का लॉ देखा जाए तो। तो देखिए रबिंग जो आपने की, जितना आपका चार्ज एक जगह से निकलेगा वो दूसरी जगह पे जाएगा, है ना। इसको हम, और जब भी हम फ्रिक्शन यानी कि रगड़ते हैं तो चार्ज जो होता है वो इधर से उधर जाता है, यानी कि नेट चार्ज जो होता है, जो रब, रबिंग बॉडीज है जिसपे, जिसको रगड़ा गया और जिससे रगड़ा गया, शुरुआत में वो तो, वो तो जीरो होता है, लेकिन जब आप रगड़ लेते हैं तो इधर से उधर पास होता है, लेकिन जितने यहाँ से खत्म हुए या इससे निकले उतने यहाँ पहुँच गए, है ना। तो जितना यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज बना उतना ही यहाँ नेगेटिव चार्ज बना, यानी कि अभी भी अगर आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये रिलेटिव, अगर ये पहले की पहला सिचुएशन लें जिसमें इन दोनों को रगड़ा नहीं है, तब जो टोटल चार्ज था वो जीरो है। जब यहाँ से इलेक्ट्रॉन चले गए तब भी आपका जितना पॉजिटिव यहाँ चार्ज आया उतना ही नेगेटिव है, तो अब इनको जोड़ेंगे तब भी तब भी आपका जीरो ही आएगा। तो ये कॉन्सिस्टेंट है आपके law of conservation of energy से। और ये बहुत सारी चीज़ों में आप देखेंगे कि जितना इलेक्ट्रॉन और जितना चार्ज आप एक जगह से लेते हैं उतना ही दूसरा जो है वो देता है। चार पॉइंट चार्जेस हैं आपके Q A, Q B, Q C और क्यू डी। ये एक स्क्वायर के कॉर्नर्स में रखे हैं जिसका साइड आपको स्क्वायर का साइड सब बराबर होते हैं, दस सेंटीमीटर दिया हुआ है। आपको फोर्स निकालना है चार्ज वन माइक्रोकूलम पे जो सेंटर पे रखा हुआ है। कहने का मतलब ये है कि आपका ये ए है, ये बी है, ये सी है और डी है। अब इसमें यहां पर आपको चार्ज निकालना है, साइड इसका दस है, तो कैसे निकालेंगे इसको? सुपरपोजिशन प्रिंसिपल लगाएंगे इस पे। कैसे होगा ये? पहले तो आपको पता होना चाहिए कि साइड क्या है। अब इसको हम इस तरीके से देखेंगे कि इसमें सिमेट्री लेके आएंगे, इसको निकालने की जरूरत नहीं है। इसमें मैं आपको पहले ही बता दूं कि बीच में जीरो आने वाला है। कैसे? देखिए चार्ज को बहुत ध्यान से देखिए, चार्ज क्या दिए हुए हैं। पहली चीज तो ये है कि जो साइड है ये दस सेंटीमीटर है। डायगोनल कितने हैं यहां से यहां तक? ये डायगोनल कितना है मैं ऐसे बताता हूं आपको। ये साइड है दस, ये साइड है दस, ये कितना होगा? दस स्क्वायर प्लस दस स्क्वायर अंडर रूट, यानी कि आपका ten root two, ten, ten root two हो गया ये। अब ये आपका डायगोनल्स हो गया। अगर आप इनको देखें डायगोनल का आधा ये या ये, ये सारे कितने हो गया? फाइव रूट टू, आधा कर दीजिए, ये भी फाइव रूट टू, ये भी फाइव रूट टू, इस तरीके से ये भी फाइव रूट टू। जो चार्ज है जो इसमें रखा हुआ है, सवाल में दिया हुआ है, चार्ज बताया गया कि भाई आपने चार्ज, जो चार्ज रखा हुआ है सेंटर पे वो एक माइक्रोकूलम है, आप, आपको इस पे फोर्स निकालना है। तो क्या निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? जो फोर्स है रिपल्शन चार्ज ए, देखिएगा ए और ओ, ये किसके बराबर है? ये उसके बराबर है जो आपका इसके सी और ओ के बीच में है। क्यों? क्योंकि ये जो है मान लीजिए एक ही है, ये एक माइक्रो, तो यहां भी प्लस टू है, यहां भी प्लस टू है। कहने का मतलब ये है कि एक जगह आपका टू है, एक बार टू है, तो यहां पर जो आपको इसके कारण मिल रहा है, ये प्लस वन है ना, तो इसको रिपल्शन होगा, यहां जाएगा ये, और इसके कारण ये यहां है। अब ये फोर्स और ये फोर्स दोनों के ऊपर, क्योंकि ये वन है, अगर आप फोर्स निकालें, एफ क्या होता है? के one by four pi epsilon को मैं के लिख रहा, लिख रहा हूं, Q one Q two by R square.
है ना। अब आर ये डिस्टेंस भी सेम है, ये डिस्टेंस सेम है, क्यू वन क्यू टू भी सेम है, क्योंकि एक, एक प्लस टू है, एक वन है, अगला भी वन है, प्लस टू है। तो एफ वन और एफ टू अगर मैं ये मानूं ये एफ वन है और ये एफ टू है, तो दोनों बराबर होंगे और अपोजिट डायरेक्शन में होंगे, तो ये दोनों दोनों बराबर हो गए, अपोजिट डायरेक्शन में कैंसिल करेंगे। यही चीज इसके बारे में भी होगी। अगर मैं एक लूं तो अब ये तो अपोजिट चार्ज था, यानी कि यहाँ पर प्लस टू और प्लस वन एक जैसे चार्ज थे, तो वो एक दूसरे को रिपल, रिपल्स कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर ये अपोजिट चार्ज है। यहाँ पर एक माइक्रोकूलम की बात करूं तो माइनस फाइव इसको यहाँ खींचेगा और ये माइनस फाइव इसको यहाँ खींचेगा। अगर फोर्स निकालें तो ये और ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, या एक दूसरे को, एक दूसरे को कैंसिल कर जाएँगे। और ये इसी डिस्कशन से ये जो सेंटर पे जो फोर्स लग रहा होगा एक माइक्रोकूलम पे, वो यहाँ पर इस पॉइंट पे इसके द्वारा यहाँ फोर्स लग रहा है, इसके द्वारा यहाँ फोर्स लग रहा है, इसके द्वारा यहाँ लग रहा है, इसके द्वारा यहाँ फोर्स लग रहा है, ये इसको कैंसिल करेगा, ये इसको कैंसिल करेगा, यहाँ पर जीरो आपका फोर्स होगा। एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड लाइन एक कंटिन्यूअस कर्व है, यानी कि फील्ड ऑफ लाइन, इसमें सडन ब्रेक्स नहीं हो सकते। ऐसा क्यों? मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे क्यों होता है, ऐसे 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 क्यों नहीं होता है? और एक और चीज पूछी गई है, explain why two field lines never cross each other at any point. यानी एक लाइन ऐसी है और वो दूसरी इसको ऐसे क्रॉस कर रही है, क्यों, ऐसा क्यों होता है? तो उसका रीजन ये है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड कंटिन्यूअस कर्व है, क्योंकि जो चार्ज है वो एक्सपीरियंस करता है कंटिन्यूअस फोर्स। अगर हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में उसमें उसको ट्रेस करें तो ये कंटिन्यूअस कर्व बनाता है। तो जो फील्ड लाइन है उसमें सडन ब्रेक नहीं हो सकते, क्योंकि जो चार्ज है वो मूव कर रहा है कंटिन्यूअसली, मूव, मूवमेंट हो रहा है उसका कंटिन्यूअसली। तो ऐसा नहीं कि एक पॉइंट से वो दूसरी पॉइंट पे जंप कर जा रहा है, वो यूँ करके मूव कर रहा है। इसीलिए आपको ये जो लाइन है ऐसे मिलेगी, ऐसे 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 नहीं मिलेगी। दूसरा ये है कि इसका रीजन ये है कि अगर मैंने कहा कि एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, दोनों क्रॉस कर रही है, तो इस अच्छा डायरेक्शन कैसे पता चलता है, ये पॉइंट मैं ले रहा हूँ, यहाँ पर मैं डायरेक्शन लूँ तो ये इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन मुझे मिलेगी, ई वन मान लीजिए। यहाँ पर अगर इसका टेंजेंट बनाऊं, टेंजेंट से मिलती है, यहाँ का टेंजेंट बनाऊं तो ये ई टू बनेगी। अब ये ई वन टेंजेंट बनाया, ई टू टेंजेंट बनाया, देखिए एक ही पॉइंट पे दो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन हो रही है, ये हो सकता है? इट इज नॉट पॉसिबल. अगर दो फील्ड लाइन क्रॉस कर रही है तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी आपकी दो डायरेक्शन में दिखाएगी एक ही पॉइंट पे, जो कि पॉसिबल नहीं है। इसीलिए दो फील्ड लाइंस कभी भी क्रॉस नहीं करती एक दूसरे को। दो पॉइंट चार्जेस हैं आपके, एक क्यू ए एक क्यू बी है, एक तीन माइक्रोकुलम है, एक, एक नेगेटिव थ्री माइक्रोकुलम है। ये बीस सेंटीमीटर एक दूसरे से है वैक्यूम में। आपको बताना है इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी मिड पॉइंट ओ पे जो लाइन ज्वाइनिंग है ए बी, जो दो चार्जेस के बीच में है।
पहले इसको देख लेते हैं, फिर अगले को देखते हैं। तो देखिए सिचुएशन कुछ इस तरीके से है कि थ्री माइक्रोकुलम है और माइनस थ्री माइक्रोकुलम है। आपको इस जगह पे निकालना है, क्या निकालना है? इलेक्ट्रिक फील्ड। तो डिस्टेंस इनके बीच में दिया है 20 सेंटीमीटर, इसका मतलब ये 10 यहाँ से यहाँ तक 10 होगा, यहाँ से यहाँ तक 10 होगा, क्योंकि इनके इनके पूरे बीच में जो दूरी है वो 20 सेंटीमीटर दी हुई है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी पॉइंट ई पे, वो कैसे निकालेंगे? इलेक्ट्रिक फील्ड पहले निकालते हैं जो इस प्लस थ्री माइक्रोकुलम से है, वो क्या होगी? One by four pi epsilon, जो चार्ज है यहाँ लिखेंगे, और ओ ए स्क्वायर, ये वाला डिस्टेंस, तो टेन स्क्वायर है ना, ये आपका अलोंग अलोंग वो भी होगा ना इस डायरेक्शन में। अब इसको लेते हैं, अब ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये प्लस के लिए हमने निकाल लिया, ये इस डायरेक्शन में था। अब बी के कारण इस पे निकालते हैं one by four pi epsilon. अब यहाँ पर माइनस आ रहा है, देखिएगा ये माइनस है, ये माइनस, ये जो प्लस था ये माइनस है, तो इसका मतलब ये है कि आपका जो माइनस थ्री कूलम द्वारा जो यहाँ पर लगने वाली इलेक्ट्रिक फील्ड वो है one by four pi epsilon. हम माइनस ले रहे हैं, कोई बात नहीं, लेकिन हम इसका मैग्नीट्यूड ले रहे हैं क्योंकि हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना चाहते हैं। डिस्टेंस यहाँ पर क्या होगा, ओबी यानी कि टेन। अब ये बिल्कुल सेम चीज आएगी, लेकिन ये अलोंग ओबी होगी, अलोंग ओबी, क्योंकि चार्ज की बात हो रही है, प्लस इसे यहाँ कर रहा है, माइनस इसे यहाँ खींच रहा है, तो एक यहाँ पहली यहाँ थी तो दूसरी यहाँ हो रही है, दोनों को जोड़ दीजिए आपस आपस में, ई वन और ई टू को जोड़ दीजिए, ये संख्या और जो पिछली वाले ये दोनों को जोड़ दीजिए, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी, मतलब इसको ट्वाइस कर दीजिए क्योंकि दोनों सेम ही है, ये आपका अलोंग ओ भी आ जाएगी, क्योंकि ई वन और ई टू का मैग्नीट्यूड सेम है और वो दोनों सेम डायरेक्शन में, इसलिए हमने इनको जोड़ा। तो ई आपका कितना आया, ट्वाइस, ठीक। अब यदि नेगेटिव चार्ज, टेस्ट चार्ज एक मैग्नीट्यूड जिसका ये दिया हुआ है वो प्लेस किया गया इस पॉइंट पे, तो अब ये फोर्स को, ये टेस्ट चार्ज क्या फोर्स एक्सपीरियंस करेगा? आप इसको सॉल्व करेंगे तो खैर ये आ जाएगा, ये मिड, ये आपका मिड पॉइंट पे इतना आएगा, इसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा। अब एक टेस्ट चार्ज जिसका अमाउंट ये दिया हुआ है वो हमने मिड पॉइंट पे रखा, यानी कि क्यू आपका ये आया। अब देखिए फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है क्यू इंटू इलेक्ट्रिक फील्ड। तो चार्ज क्या है दिया हुआ, ये इलेक्ट्रिक फील्ड अभी अभी हमने निकाल ली पिछले उसमें फर्स्ट पार्ट में, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए आपका ये आ जाएगा। तो यानी कि फोर्स आपका डायरेक्टेड होगा लाइन ओ ए की तरफ। क्यों होगा? क्योंकि नेगेटिव चार्ज, जो नेगेटिव टेस्ट चार्ज है वो रिपेल होगा, जो पॉइंट बी है उससे रिपेल होगा, लेकिन ए उसे खींचेगा अपनी तरफ, अट्रैक्ट करेगा। तो जो फोर्स टेस्ट चार्ज का है वो अलोंग ओ ए होगा, ये ध्यान रखिएगा, यानी कि अलोंग ओ ए इस डायरेक्शन में होगा ये फोर्स, बस ये ध्यान रखिएगा।
एक सिस्टम है ऐसा जिसमें दो चार्ज हैं क्यू ए और क्यू बी, एक प्लस है एक माइनस है। ये लोकेटेड है ए, इसका बाकायदा आपको एक्स वाई जी दिया हुआ है, इसका भी एक्स वाई जी दिया हुआ है। आपको टोटल चार्ज निकालना है, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट निकालना है सिस्टम का। बेसिकली ये डायपोल का सवाल है। तो कुछ इस तरीके से है, दोनों जो चार्ज है उसको हम कैसे लोकेट कर सकते हैं, या फिर इस जो हमको एक्स वाई जी दिया हुआ है उसको इस तरीके से बनाएँगे कि ये हमारा ये एक्स है, ये वाई है और ये जी है। तो पहला जो है वो एक्स और वाई जीरो है, आपका जेड यहाँ दिया हुआ है, माइनस में है, तो जेड इस जेड डायरेक्शन में माइनस फिफ्टीन पे रख दीजिए इसको, और जेड के प्लस डायरेक्शन पे यहाँ रख दीजिए, यानी कि ए बी यहाँ हो गया, ए यहाँ हो गया, है ना। और ए जो है वो पॉजिटिव है और बी जो है वो नेगेटिव है। अब देखिए क्यू ए क्यू बी आपको दिया हुआ है, टोटल चार्ज सिस्टम का क्या होगा, क्यू ए के Q A plus Q B, यानी दिस माइनस दिस, यानी टोटल चार्ज तो जीरो हो गया, डायपोल में वैसे भी टोटल चार्ज आपका सिस्टम का जीरो है, लेकिन इनके बीच में डिस्टेंस कितना है, ये पंद्रह है और ये पंद्रह है, यानी कि कुल मिला के डिस्टेंस हो गया पंद्रह प्लस पंद्रह तीस, तीस, यानी कि इसको डिवाइड कर दीजिए हंड्रेड से, पॉइंट थ्री मीटर आ गया। अब डायपोल मोमेंट क्या होता है, पी होता है charge into distance, charge into distance, यानी कि डायपोल मोमेंट आएगा, चार्ज कितना है आपका ये, और डिस्टेंस कितना है इनके बीच में, यहां से यहां तक डिस्टेंस कितना है पॉइंट थ्री, हमने यहां निकाला। तो चार्ज को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए पॉइंट थ्री से, तो ये आपका डायपोल मोमेंट आ गया। ये अलोंग होगा पॉजिटिव जेड एक्सिस इस डायरेक्शन में। तो जो डायपोल मोमेंट है वो इतना है along positive Z Z axis, इस डायरेक्शन में आएगा। इलेक्ट्रिक डायपोल है जिसका डायपोल मोमेंट आपको ये दिया हुआ है, ये अलाइन किया गया थर्टी डिग्री, जो डायरेक्शन है यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, इसका मैग्नीट्यूड ये दिया हुआ है। आपको कैलकुलेट करना है मैग्नीट्यूड टॉर्क का जो इस पे काम कर रहा है। तो टॉर्क क्या होता है, टॉर्क होता है P E, P, P cross E, P E sine theta. Torque जो होता है, अगर मैं इसको इस तरीके से बनाऊं तो वो होता है P cross E, cross product है, यानी कि ये होगा पी मैग्नीट्यूड, ई मैग्नीट्यूड और साइन थीटा। पी आपके पास है, ई आपके पास है, साइन थीटा आपके पास है, सीधा वैल्यू रखना है इसमें, इस सवाल में। पी आपको दिया हुआ है, थीटा आपको दिया हुआ है, ई आपको दिया हुआ है। टॉर्क, टॉर्क होता है पी साइन थीटा, पी और ई रखिए, साइन थीटा यानी कि साइन थर्टी निकालना है आपको, तो साइन थर्टी पी मल्टीप्लाई करिए, ये आपका मैग्नीट्यूड आएगा टॉर्क का इस डायपोल पे। एक पॉलिथीन है, एक पॉलिथीन का पीस, इसको रब किया गया वुल के साथ, ऊन के साथ, और उसका नेगेटिव चार्ज हुआ थ्री इंटू टेन की, टेन की पावर माइनस सेवन कूलम। आपको बताना है कितने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुए, कहां से कहां, पहली चीज तो ये बताना है कहां से कहां हुए, कितने हुए। दूसरा है, is there a transfer of mass from wool to polythene, क्या मास का भी ट्रांसफर हुआ है? देखिए जब पॉलिथीन आप रब करेंगे वूल के साथ, तो जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुए वूल से लेकर पॉलिथीन, तो वूल पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा, पॉलिथीन हो जाएगा नेगेटिवली चार्ज। तो कितना ट्रांसफर हुआ पॉलिथीन का? देखिए चार्ज इसका दिया हुआ है ये माइनस थ्री इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, यानी जब आपका पॉलिथीन पीस रब किया गया वूल से, उसको चार्ज मिला, चार्ज उस पर पता किया गया थ्री इंटू टेन के पावर माइनस सेवन, यानी कि इतना चार्ज पॉलिथीन पीस में था। और अब इतना चार्ज हमको पता चला, इतना चार्ज भाई इतना हमको मिला, है ना। और उसके बाद इलेक्ट्रॉन कितना है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है one point six into ten to minus nineteen, यानी चार्ज कितने गए क्यू इंटू एन ई, हमेशा इंटीग्रल नंबर पे होता है। एन निकालना है तो क्यू बाई ई करेंगे, क्यू आपको ये दिया हुआ है, ई आपने इलेक्ट्रॉन ये वाला लिया हुआ है, दोनों को डिवाइड कर दीजिए, आपका ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुए वो वूल से लेकर पॉलिथीन में हुए, और कितने आपने देखे 1.87 से लेकर 1.87 और 10 की घात 12, 10 की पावर 12। अब दूसरी चीज है कि क्या मास भी ट्रांसफर हो रहा है, तो उत्तर है इसका हाँ। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मास भी तो होता है। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है, nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन इतना होता है, है ना। तो टोटल मास कितना ट्रांसफर हुआ, जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उससे मास ऑफ इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये हम अभी भी निकाल चुके हैं, ये हमारे पास मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, दोनों को मल्टीप्लाई करिए, ये आपकी संख्या आ जाएगी। ये बहुत कम अमाउंट है, मतलब जो ट्रांसफर अपने हो रहा है, तो negligible amount of mass is transfer from wool to polythene, क्योंकि ये टेन की पावर माइनस एटीन के जी आप सोचिए कितना कम होता है, लेकिन हुआ तो है। दो insulated charge copper sphere A और बी, इनके जो सेंटर है, मतलब सेंटर जो सेपरेटेड है वो है 50 सेंटीमीटर। आपको म्यूचुअल फोर्स बताना है इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन का, यदि जो चार्ज है दोनों पे वो 6.5 point five into ten की पावर माइनस सेवन है। जो रेडियाई है और ए और बी का उसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं अगर डिस्टेंस देखें, डिस्टेंस ज्यादा है, इनकी रेडियाई कम है। अगला इसी में है कि क्या फोर्स रिपल्शन का होगा यदि एक स्फीयर, हर जो दोनों स्फीयर में उनके चार्ज को डबल कर दिया जाए, जो यहां पर दिया उसे डबल कर दिया जाए और डिस्टेंस उनके बीच में आधी कर दी जाए। तो चार्ज पहले स्फीयर पे कितना है ये, दूसरे स्फीयर पे कितना है ये, ये आपको सवाल में दिया हुआ है। डिस्टेंस 50 सेंटीमीटर है, डिवाइड कर दीजिए इसको 100 से 0.5 मीटर आ जाएगा। तो फोर्स क्या होगा रिपल्शन का इसके बीच में, one by four pi epsilon Q A Q B by R square. Epsilon naught इसमें परमिटिविटी होती है फ्री स्पेस की, one by four pi epsilon naught की वैल्यू होती है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन। सारी वैल्यू रख लीजिए, ये आपका फोर्स आ जाएगा दोनों के बीच में। इसके बाद हम क्या करेंगे, जो आर है डिस्टेंस उसको आधा कर देंगे, मतलब आर बाई टू करेंगे, यानी ये पॉइंट फाइव हमने निकाला था उसको टू कर देंगे, तो ये आपका point five by two point two five आ गया। तो अगर हमने इसको आधा कर दिया और ये जो चार्ज है उसको हमने डबल कर दिया, ट्वाइस कर दिया, ना डबल कर दिया, डिस्टेंस को आधा, आधा कर दिया, फोर्स वही रहेगा, क्यू वन क्यू टू बदल गए और डिस्टेंस बदल गया, तो फोर्स कितना आ जाएगा, इतना न्यूटन आ जाएगा आपका। तो फोर्स इन दोनों के बीच में, स्फीयर के बीच में इतना newton, point two four three newton आएगा। तो ये हमने पहला पार्ट देखा इसका सवाल जवाब का। अभी एक और देखेंगे, तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।